केंसर जैसी जानलेवा बिमारी को वक्त रेते इलाद मिलने पर बजने की संभावना बढ़ जाती है इसलिए जरूरी है कि शुरुआती स्टेच पर ही इसका पता लगा लिया जाए कमन लेक्षन के जरीए केंसर के बारे में बताया लगाया जा सकते है की ज smartphone cancers की बिमारी का रूप लहता है je चांते हैं क्यंसर कंसर को सबसे common cancers इंडिया में एक रहते है वह हैं और मूट्र के प्रेस्ट के अंदर गठान होना जो की पेनलेस हैं मुझ का अंदर कोई अच्छाला जो दो या तीन होते से जधा हो गया है लेकिन पिर भी भर नहीं रहा है कि बेवजए वेट्लॉस होना पेशाब में या दैन के राफ्टे से खून आ आना लेट्टिन काली आना पेट्र बने रहना पेट्मे सुझन आना पेट्मे पानी भर जाना खांसी आना, बहुत लंबे समय तक सूखी खांसी आना या फिर खांसी के अंदर खून आना, थूख गुटकने में या खाना निगलने में दर्द होना या फिर खाना नहीं निगले जाना, गर्दन के सामने की और कुछ गठान होना, ये सारे कुछ कुछ कॉमन सिम्टम्स हैं जो कैंसर को हो सकते हैं कैंसर के हो सकते हैं कैंसर होता क्यूं है तो कैंसर होने के कई सारे कारण होते हैं पहला मुख्य कारण होता है तंबाकू मंद्रा पान करना सिगरेट पीना यह सबसे कॉमन कारण होता है यह गले का कैंसर मूं का कैंसर खाने की नली का कैंसर पिपनी कैंस प्रिषाप की थली का कैंसर बेट का कैंसर ब्लेड टैंसर यह सारे प्रकार के कैंसर स्टम्बाकू या उनके सेवन से हो सकते हैं दूसरा एक वीजन आता है एक्सरा जीवन में ना होना गाया रगुलर ना करना पीसरा वीजन है खाने पीने में लापरवाही बरतना जंग फूट्स खाना फास्ट खाना अपना जो सिहत भरा जो खाना रहता है जो इंडियन डाइट जिसको बोलते हैं जिसके अंदर हरी है मोटा आनाज इंक्लूड होता है इन सब जिदों को अवाइट करना है चौता कारण हो सकता है अनुवान्शिक या फैमिली जिनके फैमिली के अंदर कैंसर चलता या है हो सकता है कि वोवी एक एटरिस्ट हैं एक प्राइज भी होता है जैसे जैसे अपना शरीफ बुड़ आमकारण है और कारण कि अगर आपन बात करें तो हेपिटाइटिस बी वाइरस की वज़े से लिवर कैंसर हो सकता है हुमन पैपिलोमा वाइरस की वज़े से सर्विक्स कैंसर या बच्चे दानी के मूँ का कैंसर हो सकता है एपस्टीन वाइरस होता है जिससे लिंफोमा चिनामा कैंसर हो सकता है लंग कैंसर की बात करें तो स्मोकिंग है यह जो बहुत ज़्यादा पल्यूशन है एर पल्यूशन वो भी लंग कैंसर का बहुत बढ़ा कानन है और कुछ केसिस में अपन को कारण नहीं कि इन कैंसर से कैसे बचा जा सकता है तो कैंसर बचाव के लिए अपने आपको फिट रखना अपनी डाइट में ध्यान देना मदिरापान तंबाकू स्मोकिंग इन सबसे दूर रहना चौथा अगर आप किसी भी सिम्टम्स जो भी आपको आते हैं तो तुरंत आप अगर डॉक्टर को कंसल्ट करते हैं तो भी हो सकता है कि अपन जो कैंसर अपनको स्टेज 3 स्टेज 4 में पता चले वह अपनको पहले ही मालूम चल जाए मैंने जेनेटिक्स की बात करी फैमली हिस है या नहीं है अगर उस टेस्ट में पाया जाता है कि इसके अंदर कुछ अनुवणशिक बिमारी का हिस्सा है उस मरीज को तो हमको उस मरीज के आसपास के जो परिवार के सरत से होते हैं उनकी जेनेटिक काउंसिलिन करनी चाहिए और उनको ये बताना चाहिए कि आपको भी ये अनुवणशिक टेस्ट कर लेना चाहिए अगर आपके अंदर वो अनुवणशिक गतिविती चल रही होगी तो अपन उसको टेस्ट के द्वारा ही पता लगाया जा सकता है और आपको ये मालूम चल जाएगा कि आप उस कैंसर के एट रिस्क हैं या नहीं तो अपन उसक है कि आपको कैंसर बॉड़ी में डवलप हो रहा है लेकिन उसका अभी तक कोई सम्टम नहीं आया है अभी तक कुछ भी दिक्तत नहीं है आपको तो इसके लिए एक स्क्रिनिंग मेथड होता है जैसी कि ब्रेस्ट कैंसर की बात करें तो इसके अंदर एक मैमोग्राम करके ए इसको एक्सरे बोलते हैं ब्रेस्ट का इसके अंदर ऐसा है कि अगर ब्रेस्ट के अंदर कोई चोटी गठान कोई भी छोटा कैंसर का सेल पना प्रहा होता है इसका कोई सिंप्टम मरीज को नहीं आता है इसके पहले ही अपन इस ट्रेस्ट के दौरा मालुम कर सकते हैं ब्रे इसके कारण यह सर्विक्स कैंसर होता है, यह सर्विक्स कैंसर होने के 10 से 15 साल पहले ही आप पता लागा सकते हैं कि आपको सर्विक्स कैंसर का रिस्क है या नहीं, भूंके कैंसर से बचाव के लिए आपको नियमत हुप की जाच करते रहेंगे तो आप उनको मालूम चल सकता ह तो ये कुछ screening test है, prostate cancer के लिए PSA नामत blood test है, तो लंग cancer के लिए आप low dose CP scan का test होता है, तो ये कुछ साधरन test है, साधरन cancers के लिए जो कि एंडिया में बहुत common है, उनके लिए अपनी screening से cancer को पहले भी detect कर सकते हैं. मैं कैंसर सरजन हूँ और कैंसर रोग विसीशा की अभी है एचीजी कैंसर हॉस्पिटल इन दौर में कारे रहत हूँ